हेलो फ्रेंड्स, आप लोग को Study Syllabus में स्वागत है। प्यारे दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं ऐसा सेशन लाया हूं कि आप लोग एकदम परीक्षा में इस टाइप के जो भी क्वेश्चन देगा एकदम बना करके आइएगा। अब ध्यान दीजिए इसमें क्या कह रहा है और मैं क्या क्या बताऊंगा, सो ध्यान से सुनिएगा। मैं जो बताने जा रहा हूं सो ध्यान से सुनिए। सबसे पहले सबसे पहले आप, आप लोग याद रखिए सी वन का नाम होता है मेथ। मैं डायरेक्ट बताऊंगा, no time pass. C two का नाम होता है एथ, एकदम मैं बता रहा हूं सो बात ध्यान में सुनिएगा। सी थ्री का नाम होता है प्रॉप, मैं तीन कार्बन तक अभी लिखा हूं, बात समझ रहे हैं। उसके बाद सी फोर का नाम होता है ब्यूट, समझ रहे हैं, B U T but. C five का नाम होता है पेंट, आप लोग पेंट तक याद कर लीजिए। एक कार्बन रहेगा तो मेथ, दो कार्बन रहेगा तो एथ, तीन कार्बन रहेगा तो प्रॉप, चार कार्बन रहेगा तो ब्यूट, पाँच कार्बन रहेगा तो पेंट। तो आप लोग इतना याद कर लिए, आप लोग इतना माथा में बैठा लीजिए, बैठा बैठ गया होगा। अब मैं जब बताने का शुरू करूंगा तो और आप लोग को माइंड में बैठ जाएगा। केवल आप लोग पूरा देखना जानिए, समझ रहे हैं ना, समझाना तो मेरा ना काम है। अब ध्यान दीजिए जो मैं बात बताने जा रहा हूँ सो सबसे पहले नंबर बात, ये bond C double O H, इसको हम लोग कहते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड, समझ रहे हैं ना। इसका संकेत होता है ओइक एसिड होता है, ठीक है। इसको हम लोग कहेंगे ओइक अम्ल भी कहेंगे, बात समझ रहे हैं। इसी को हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। कार्बोक्सिलिक को देखिए ध्यान से, इसको हम लोग इस तरह से भी लिखते हैं, बात समझ गए। इसको हम लोग कार्बोक्सिलिक एसिड को इस तरह से भी लिखते हैं। यदि दोस्तों कार्बोक्सिलिक एसिड के इधर पहले अगर एच लग गया तो इसको हम लोग कहेंगे फॉर्मिक एसिड, जो चींटी के डंक में पाया जाता है। आप लोग ध्यान से सुनिएगा, जो चींटी के डंक में पाया जाता है इसको हम लोग कहेंगे फॉर्मिक एसिड। यदि इधर सी एच थ्री लग गया तो इसको हम लोग कहेंगे एसिटिक एसिड। क्या कहेंगे? Acetic acid. और जब इसको हम लोग मिटा देते हैं, इसको मिटा देते हैं और इसका IUPAC Name पूछ दिया जाए, तो कॉमन नेम मैं बोल रहा था, IUPAC Name अगर आप लोग को पूछ दिया जाए तो क्या हो जाएगा? जब IUPAC Name पूछ देगा तो आप लोग क्या कीजिएगा सो जानते हैं, ध्यान से सुनिए, मैं जो बात बताने जा रहा हूँ सो IUPAC Name पूछेगा तब क्या करना है सो, तो ध्यान दीजिए। अगर इस तरह से रहे, ध्यान दीजिए आप लोग को जो मैं बात बताने जा रहा हूँ इस तरह से रहे, ठीक है, या इसी को इस तरह से आप लोगों को लिख दिया जाए, ध्यान दीजिए इस तरह से, दोनों एक ही बात है। तो ये तो कार्बोक्सिलिक एसिड है, इधर एच लग गया तो इसको हम लोग कहेंगे मेथेनोइक एसिड। क्या कहेंगे? मेथेनोइक एसिड, मेथेनोइक एसिड, ठीक है। इसको हिंदी में लिखिएगा तो मेथेनोइक नोइक अम्ल, अम्ल इसको बोलेंगे। तो एक Formula याद हो गया। अगर जी, अगर इसी में, अब ध्यान दीजिए, इसी में अगर इस तरह से रहे, ध्यान दीजिए मैं एक क्वेश्चन पर पांच क्वेश्चन में बताऊंगा, इस तरह से रहे और इधर सी एच थ्री लगा दिया तो कॉमन नेम इसका एसिटिक एसिड, लेकिन परीक्षा में पूछता है IUPAC Name, तो इसको हम लोग कहेंगे एथेनोइक एसिड। देखिए यहाँ पर सी एच थ्री लग गया, इसके पहले सी एच थ्री लग गया तो एथेनोइक एसिड। बात समझ रहे हैं। फिर उसके बाद, फिर उसके बाद अगर ये इस तरह से है, इस तरह से है, समझ रहे हैं, इधर सी एच टू और सी एच थ्री, मैं बताया था ना कि तीन कार्बन रहे तो प्रॉप, तो एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, तो इसको हम लोग कहेंगे प्रोपेनोइक अम्ल, प्रोपेनोइक अम्ल लगा देंगे हम लोग, अम्ल लगा देंगे। बात समझ रहे हैं। अगर एक और कार्बन यहाँ टू करके इधर एक और कार्बन जोड़ दिया तो ब्यूटेनोइक अम्ल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ब्यूटेनोइक अम्ल। आगे देखिए इधर, अब अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आप लोग देख रहे हैं दो नंबर में ब्रोमोपेंटेन, ब्रोमोपेंटेन। तो दोस्तों एक्स ग्रुप को हम लोग कहते हैं हैलो, हैलो, ठीक है, हैलो। इधर आर लग गया तो एल्केन, तो हैलो एल्केन, तो हैलो एल्केन है। तो बात समझ रहे हैं। अगर इस तरफ अगर आप लोग को एक कार्बन लगा करके इधर है एक्स लगा दिया तो इसको हम लोग कहेंगे हैलो, और एक कार्बन है तो मेथेन, हैलो और एक कार्बन है तो मेथेन। अब ध्यान दीजिए मैं जो बताने जा रहा हूँ उसको, यदि आप लोगों को इस तरह से दे दिया जाए, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर ब्रोमो कहा है तो एक्स बराबर होता है ब्रोमी अति, ध्यान दीजिए मैं ट्रिक पर मैं बताऊंगा। ये है वर्ग सत्रह का, वर्ग सत्रह के परिवार के जिसको हम लोग हैलोजन कहते हैं, फरफराहा कल्ला बरा आई, समझ रहे हैं, फरफराहा कल्ला बरा आई। और सबसे ज़्यादा ऑक्सीकारक गुण एफ दर्शाता है, सबसे कम ये दर्शाता है। बात समझ रहे हैं। अब मैं जो बात बताने जा रहा हूँ उसको ध्यान में रखिएगा, क्या बताने जा रहा हूँ उसको सुनिए। ये हैलो है तो ये फ्लोरो है, ये क्लोरो है तो ये ब्रोमो है तो ये आइडो है। इतना बात समझ में आ गया। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब क्या कर रहा है, पेंटेन, देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिए, ब्रोमोपेंटेन है ना। तो सबसे पहले मैं चार पाँच कार्बन, पाँच कार्बन, पाँच तक मैं बताया था कि पाँच कार्बन होगा, तो एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पाँच कार्बन। अब ब्रोमोपेंटेन, तो चलिए यहाँ पर बी आर निकाल दिए, चलिए बी आर निकाल दिए, बात समझिएगा मेरा। सभी के बीच में एल्केन है, पेंटेन है ना, तो पेंटेन मतलब एल्केन, एल्केन में सिंगल, एल्केन में सिंगल, एंकल एल्केन में सिंगल। अब सभी को हम लोग चार चार बॉन्ड पुराएंगे, तो देखिए इस सी को इधर से एक, इधर से एक, तो दो तीन चार हो गया, समझ रहे हैं ना, एक दो तीन, ये हो गया चार। फिर उसी तरह से इसको भी दो है तो तीन चार, फिर उसी तरह से तीन चार तीन चार। अब इसको देखिए एक ही ना है तो इधर होगा दो, इधर होगा तीन, इधर होगा चार। अब जितना बच गया है ना खाली, उस सब पर हाइड्रोजन बैठा दीजिए। मैं जो बात बता रहा हूँ वही बात आप लोग ध्यान में रखिएगा, समझ रहे हैं ना। हाँ, सब पर हाइड्रोजन बैठा दीजिए, बैठ गया, यही आप लोगों को स्ट्रक्चर हो गया। अब मान लीजिए कि आप लोगों को ब्रोमोपेंटन पूछा है, अगर आप लोगों को पूछ दिया जाए कि मान लीजिए क्लोरो, समझ रहे हैं ना, हाँ, क्लोरो प्रोपेन, प्रोपेन, तो प्रोपेन में कितने कार्बन मैं बताया हूँ, प्रोपेन में कितने कार्बन, तो तीन कार्बन। तो अब देखिए कैसे इसको बनाएंगे क्लोरोप्रोपेन के, तो एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, और यहाँ पर सी एल लगा दिए, ठीक है। अब सिंगल सिंगल, अब इसको पूरा ये चार बॉन्ड हो गया, फिर इसको भी चार हो गया। अब इधर एक पूरा रहा है इधर वाला को, तो दो तीन और ये चार, समझ रहे हैं। तो ऊपर में एक, नीचे में एक, इस तरह से आप लोग, इस तरह से आप लोग हाइड्रोजन बैठा दीजिए। सिर्फ और सिर्फ सबसे पहले जितना कहे कार्बन, पेंट कहे तो पाँच कार्बन, ब्यूट कहे तो चार कार्बन, प्रोप कहे तो तीन कार्बन। ये बात आप लोग सबसे पहले ध्यान में रखिए। अगर यहाँ पर क्लोरोप्रोपेन हुआ, क्लोरोप्रोपेन हुआ, अगर मान लीजिए आप लोग कह देता कि ब्रोमोप्रोपेन, तो यहाँ पर बी आर लगा देंगे, कहेगा आइडोप्रोपेन तो यहाँ पर आई लगा देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, समझ रहे हैं ना। हाँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए ये बात आप लोग समझ गए होंगे। अब आगे देखिए क्या कर रहा है, ब्यूटेनॉल। ब्यूटेनॉल यानी कि ये जो है दोस्तों कीटोन ग्रुप का है, मैं बताया था ना, ये कीटोन ग्रुप का है। ऐसे लिखिए या ऐसे लिखिए या आप लोग इस तरह से ऐसे लिखिए, समझ रहे हैं ना, ये हो गया। तो आप लोगों को इसमें तो स्थान नहीं दर्शाया है, तो आप लोग आराम से लिख सकते हैं। जो ये स्ट्रक्चर बनाया हुआ है ब्यूटेनॉन को, मैं उसे वैसे ही नहीं बना करके मैं इस तरह से भी बना सकता हूँ। देखिए ध्यान से, ब्यूट में ब्यूटेनॉन है ना, तो ब्यूट में कितने कार्बन, चार, तो एक दो तीन चार। कहीं बीच में आप लोग को जब भी, भी कहे तो बीच में ही निकालना है ऑक्सीजन को, किसी भी कार्बन से बीच में, अर्गी में नहीं, बीच में, या तो इस पर से निकालिए या इस पर से निकालिए, बात समझ रहे हैं। हाँ, तो अब इसके पास हो गया सिंगल सिंगल, यहाँ पर सिंगल, यहाँ पर सिंगल, यहाँ पर सिंगल, ये हो गया चार कार्बन पुर गया, ये भी चार कार्बन पुर गया, ये भी चार कार्बन पुर गया, तो चार चार हाइड्रो कार्बन के बॉन्ड पुर गया, समझ रहे हैं। कार्बन की संयोजकता कितना होता है, तो चार होता है, ऑक्सीजन का दो होता है। आगे सुनिए मैं बता रहा हूँ उसको। तो यहाँ पर एच बैठाइए, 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 ये करेक्ट आंसर हो गया। बात समझ रहे हैं, बात मेरा समझ रहे हैं ना। हाँ, यही आप लोग को आंसर हो गया। अगर मान लीजिए कि ये ब्यूटेनॉन दिया है, अगर आप लोगों को प्रोपेनॉन दे देता, प्रोपेनॉन, प्रोपेनॉन, तो आप लोग कैसे बनाते हैं, तो मैं उसके भी तरीका बताता हूँ। तीन कार्बन, एक दो तीन, बीच वाला में से हमेशा निकालना है, नॉन वाला में एक दो तीन चार, इसको चार पुर गया, देखिए एक दो और दो ऊपर चार पर चार पुर ना गया। अभी सब पर हाइड्रोजन बैठा दीजिए ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सब पर हाइड्रोजन बैठा दीजिए, हो गया प्रोपेनॉन का सूत्र। बात समझ रहे हैं मेरा? चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। अब अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है चार में हेक्सेनल, अल मतलब अल्डिहाइड, अल मतलब अल्डिहाइड, ऐसे रहे या इस तरह से आप लोगों को दे दिया जाए इस तरफ से। और ये जो है एल्डिहाइड वाला में वो होगा, लेकिन सबसे लास्ट वाला कार्बन पर होगा, वो होगा मगर सबसे लास्ट वाला पर होगा, ये ध्यान में रखिएगा। मैं जो बात बता रहा हूँ वो बात आप लोग हमेशा ध्यान में रखिए। एल्डिहाइड वाला में लास्ट वाला कार्बन पर होगा, हाइड्रोजन होगा अंतिम में, हाइड्रोजन का कोई वैल्यू नहीं है, कार्बन नहीं ना है, लास्ट में होगा, ध्यान दीजिए। तो आप लोग ध्यान दीजिए कि हेक्सेनल कह रहा है यानी कि कार्बन छः, हेक्स मतलब छः, तो ध्यान दीजिए एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पाँच कार्बन, छवा कार्बन, इस तरह से आप लोग और इसको सजा दीजिए। ये आप लोग केवल फंक्शनल ग्रुप याद रखिए ना इतना। उसका इधर देखिए बॉन्ड इसको चार हो गया, एक दो तीन, ये चार हो गया ना। हाँ, अब इसके बाद इसको हम लोग सिंगल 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 और सब पर सब पर एकदम बैठा दीजिए हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एकदम बैठा दीजिए, सब पर हाइड्रोजन बैठे, एक भी नहीं छोड़िएगा। बात समझ रहे हैं? अगर मान लीजिए आप लोग को ये हेक्सेनल दिया है तो इस तरह से सजाइएगा। अगर मान लीजिए कि आप लोग को प्रोपेनल दे देगा ऐसे प्रोपेनल, तो अब आप लोग कैसे बनाइएगा, तो उसका भी मैं तरीका बता रहा हूँ। ऐसे बनाइएगा, पांच कार्बन, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पांच कार्बन, इस तरह से आप लोग बना लीजिए। सिंगल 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 सिंगल, और उसका बस खींच दीजिए इस तरह से, एकदम बैठा दीजिए हाइड्रोजन, सभी पर हाइड्रोजन बैठाइएगा, एक एक भी नहीं छोड़िएगा, हाइड्रोजन सब पर बैठाइए। इसका प्रोपेनल हो गया। अगर ब्यूटेनल कहता तो चार कार्बन, एक दो तीन चार, ठीक है, चार, इस तरह से, उसी तरह से इस तरह से खींच दीजिए, समझ रहे हैं ना। और सभी पर हाइड्रोजन, सभी पर हाइड्रोजन बैठा दीजिए। चलिए ये हो गया आप लोग को ब्यूटेनल। कार्बन केवल आप लोगों को गिनना है और ग्रुप चिन्हना है, पहचानना है कि C H O aldehyde group है, यानी कि अल हो गया। अल मतलब एल्डिहाइड, ओल मतलब अल्कोहल, ओइक मतलब कार्बोक्सिलिक, समझ रहे हैं ना, वन मतलब कीटोन, समझ रहे हैं ना। हाँ, आगे देखिए, आगे आप लोगों को क्या कह रहा है कि फॉर्मेल्डिहाइड, क्या कह रहा है, फॉर्मेल्डिहाइड। तो मैं क्या बताया था कि आप लोगों को ये है एल्डिहाइड ग्रुप है, एल्डिहाइड ग्रुप है, मैं बताया था ना, या ऐसे भी दिया हुआ रहेगा एल्डिहाइड। यदि यदि इधर एच लगाते हैं तो फॉर्मेल्डिहाइड, एच लगाते हैं तो फॉर्मेल्डिहाइड, क्या हो जाएगा, फॉर्मेल्डिहाइड।
लेकिन इसी को कॉमन नेम में फॉर्मेल्डिहाइड कहते हैं, तो IUPAC Name में क्या कहेंगे, तो मेथेनल कहेंगे। क्या कहेंगे, मेथेनल। क्या कहेंगे, मेथेनल। अब ध्यान दीजिए, ये तो हो गया आप लोगों को फॉर्मेल्डिहाइड का सूत्र। अब ध्यान दीजिए आगे, अगर आप लोगों को पूछ दिया जाए एसीटल एल्डिहाइड का सूत्र, तो इसी तरह से आप लोग लिख सकते हैं। ये भी आप लोगों का सूत्र है। तो एसिड कहे तो सी एच थ्री लगा देना है शुरू में, तो ये हो गया एसीटल एल्डिहाइड का सूत्र। आ इसको हम लोग IUPAC Name में कहेंगे इथेनल। क्या कहेंगे, इथेनल। क्या कहेंगे, इथेनल कहेंगे। बात समझ रहे हैं आप लोग? हाँ चलिए समझ रहे हैं। अब आगे देखिए क्या कह रहा है, क्लोरोप्रोपेन, सॉरी पहले इधर छह नंबर में देख लेते हैं, एथिलीन, एथिलीन। अब देखिए एथिलीन कह दिया है, तो इसमें आप लोग को इस तरह से संरचना दिया हुआ है एथिलीन का। तो मैं जो बात बताने जा रहा हूँ आप लोग उस पर नहीं जाइए, मैं जो बात बताने जा रहा हूँ एल्कीन, याद रखिएगा एल्कीन, मैं इंग्लिश में समझाता हूँ। एल्कीन है तो एल्कीन में इन आ गया, तो इन वाला एथिलीन, तो एथिलीन, तो लीन में ई एन ई अंतिम में आएगा ना, तो डबल बॉन्ड का उच्चारण करेंगे। आ एथ के मतलब क्या बताया हूँ मैं कि दो कार्बन, तो डबल बॉन्ड होना चाहिए दो कार्बन, यानी कि पहले दो कार्बन एथ के मतलब, और दोनों के बीच में दो कार्बन होना चाहिए। बात समझिए मेरा। और उसके बाद देखिए इसको दो, दो बॉन्ड चाहिए चार पूरने के लिए, क्योंकि दो पूरा हुआ है, इसको भी उसी तरह से। अब इस पर हाइड्रोजन बैठा दीजिए, इस पर हाइड्रोजन बैठा दीजिए, समझ रहे हैं। ये हो गया एथिलीन। क्या हो गया, एथिलीन। अगर आप लोग कह देता कि एथीन का संरचना सूत्र क्या होगा, तो एथीन मतलब यह ना हुआ एथीन, एथीन, तो वही सूत्र होगा डबल बॉन्ड वाला। ध्यान से सुनिए, डबल बॉन्ड वाला हाइड्रोजन बैठा दीजिए। ये IUPAC Name वो जो मैं बताया था वो कॉमन नेम था। अब आगे देखिए, अगर आप लोगों को कह दिया जाए, क्या कह दिया जाए कि एथाइन का सूत्र बतावे, एथाइन का, समझ रहे हैं, तो एथाइन का सूत्र में भी दो कार्बन है, लेकिन आइन में ट्रिपल बॉन्ड होता है, दो कार्बन परमाणु के बीच ट्रिपल बॉन्ड। अब इसको देखिए तीन है तो एक हाइड्रोजन लगा दीजिए, तीन है तो एक हाइड्रोजन हो गया एथाइन, या एसिटिलीन इसी को हम लोग कहेंगे। चलिए ये बात आप लोग समझ गए। देखिए मैं समझाना चाहता हूं, आप लोग समझना चाहिए, आप लोगों को समझना चाहिए। अब अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है क्लोरोप्रोपेन। तो क्लोरोप्रोपेन, तो इसके बारे में मैं थोड़ा देर पहले चर्चा किया था कि क्लोरो कह रहा है तो प्रोप मतलब कितने कार्बन, तीन कार्बन मैं दे दिया, और क्लोरो कह रहा था सी एल लगा दीजिए, और उसके बाद सिंगल सिंगल आइए इस तरह से सजा दीजिए, और सभी पर हाइड्रोजन बैठा दीजिए। प्रोप के मतलब तीन कार्बन, कार्बन तीन गो ना है, और उसका सी एल लगा दिए तो क्लोरोप्रोपेन। अगर कहता ब्रोमोप्रोपेन तो बी आर लगा देते, आयोडोप्रोपेन तो आई लगा देते, कोई दिक्कत नहीं है।
अरे भैया आप लोग अगर समझ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ one share please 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 one share जरूर कीजिएगा। तो चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ फटाफट। अब कह रहा है प्रोपेनोइक एसिड यानी कि प्रोपेनोइक अम्ल, इसके बारे में मैं शुरू में ही चर्चा किया था कि प्रोपेनोइक अम्ल कहे तो बॉन्ड समझ रहे ना, इस तरह से आप लोगों को सजाना था, इस तरह से सजाना था कार्बोक्सिलिक का। तो एक, एक कार्बन हो गया, दो हो गया और ये तीन हो गया, समझ रहे हैं। इसके पास अब क्या है तो दो, दो हाइड्रोजन बैठाना है, तीन इस पर बैठाना है, सभी पर हाइड्रोजन बैठा दीजिए, ये सभी पर आप लोग को हो गया प्रोपेनोइक एसिड। अगर आप लोग को कहता ब्यूटेनोइक एसिड तो आप लोग ऐसे बनाते, ध्यान दीजिए ये प्रोपेनोइक अम्ल था तो प्रोपेनोइक अम्ल में तीन गो कार्बन, ब्यूटेनोइक अम्ल में कहता तो इस तरह से देखिए ध्यान से मैं जो बात बताने जा रहा हूँ आप लोग केवल सुनिए, मैं समझाऊंगा। तो ब्यूटेनोइक कहता तो एक कार्बन, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, सभी पर अब हाइड्रोजन इस पर बैठा दीजिए, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे सभी पर बैठा दीजिए, एक भी नहीं छोड़िएगा। तो ये ब्यूटेनोइक अम्ल हो गया। अगर आप लोग कहता है इथेनोइक अम्ल तो, तो इथेनोइक अम्ल तो इस तरह से दो कार्बन पुराना है हम लोगों को, कितना कार्बन तो दो कार्बन, तो यहाँ पर सी और इस तरह से आप लोग खींच दीजिए, तो ये दो कार्बन हो गया, तो ब्यूटेनोइक अम्ल हो गया, सॉरी इथेनोइक अम्ल हो गया, समझ रहे हैं ना। हाँ, इसी को हम लोग कहते हैं एसिटिक एसिड, जो सिरका में पाया जाता है, सी एच थ्री लग गया एसिटिक एसिड। चलिए ये आप लोग क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे जो है क्या कह रहा है, आगे क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित के संरचना सूत्र लिखिए। तो प्रोपेनॉल, तो आप देखिए अल्कोहल में आ गया है। अल्कोहल को मैं क्या बताया था कि बॉन्ड ओ एच होता है, होता है ना, तो इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं, इस तरह से लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं, तो लिख सकते हैं, बात समझ रहे हैं। अब क्या कह रहा है प्रॉप, प्रॉप मतलब तीन कार्बन, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन। अब बैठा दीजिए, अब बैठा दीजिए हाइड्रोजन, हाइड्रोजन बैठ गया आप लोग को स्वाहा। अल्कोहल कहे तो ओ एच वाला याद रखना है, बात समझ रहे हैं, ओ एच वाला याद रखना है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। मान लीजिए प्रोपेनॉल कहा है, ओल ग्रुप है, ओल ग्रुप। अगर आप लोग को कह देता ब्यूटेनॉल तो आप लोग उसी तरह से, आप लोग इस तरह से एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, इस तरह से चारों तरफ से सजा दीजिए हाइड्रोजन। हाइड्रोजन आप लोग बैठाना नहीं भूलिएगा। मेरा बात समझ रहे हैं ना प्यारे दोस्तों? अगर आप लोग को समझ में आ रहा है तो लाइक तो जरूर बनता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोग को इथेनॉल कह देगा तो इथेनॉल कह देगा तो ध्यान दीजिए मैं जो बात बताने जा रहा हूँ सो आप लोग को इथेनॉल कह देगा तो एक कार्बन, दो कार्बन, यानी कि एथ हो गया दो कार्बन का, दो कार्बन का एथ हो गया। इस सभी पर हाइड्रोजन आप लोग बैठा दीजिए, बात समझ रहे हैं ना। हाँ, अगर आप लोग को मिथाइल अल्कोहल या मिथेनॉल कह देगा, मिथाइल अल्कोहल या मिथेनॉल, देखिए अल्कोहल कहे, कॉमन नेम में अल्कोहल कहता है, IUPAC Name में ओल कहता है, याद रखिएगा। जैसे में ओल लागल है, देख रहे हैं प्रोपेनॉल है ना। आगे बढ़ जाते हैं तो वुड अल्कोहल इसी को कहा जाता है, इसको वुड अल्कोहल। इसको संरचना में तोड़िएगा तो इस तरह से, इस तरह से टूटेगा, समझ रहे हैं ना, वुड अल्कोहल, ठीक है। यदि आप लोग को समझ में आ रहा है तो लाइक तो जरूर बनता है, एक भी नहीं छोड़ेंगे मैं क्वेश्चन इसमें, मैं नहीं छोड़ूंगा। अब ध्यान दीजिए आगे, अब क्या कर रहा है दो में इथेनल, मतलब इथेनल मतलब IUPAC Name थोड़ा देर पहले मैं बताया था ना कि इस तरह से आप लोग को जब भी, भी अल ग्रुप आवे तो इस तरह से लिखना है सी एच ओ, इधर इथेनल एक कार्बन और एक कार्बन और जोड़ देना है, यानी कि सभी पर हाइड्रोजन बैठा दीजिए, इथेनल हो गया। मेथेनल कहता तो हम लोग एक यही इस पर इस तरह से बैठा करके इधर सिर्फ और सिर्फ एच जोड़ देते तो एक कार्बन मेथेनल हो जाता। प्रोपेनल कहता तो एक कार्बन और इधर मैं जोड़ देता, प्रोपेनल हो जाता, ये में तीन कार्बन। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट, टाइम बहुत ज़्यादा भाग रहा है। अब कह रहा है कि मोनोक्लोरोमीथेन, मोनोक्लोरोमीथेन लग रहा है कि क्वेश्चन में सस्पिशन वाला है, थोड़ा सा देख लेते हैं। अच्छा मोनो, मोनोक्लोरोमीथेन होता, अच्छा यही सस्पिशन था मुझे। तो मोनोक्लोरो, मोनो मतलब एक कार्बन, मोनो मतलब एक कार्बन, और क्लोरो कह रहा है तो सी एल, अब बैठा दीजिए। अगर मोनो ब्रोमो कहता तो यहाँ पर बी आर, मोनो आइडो कहता तो यहाँ आई, समझ रहे हैं ना, मोनो फ्लोरो कहता तो यहाँ पर एफ, बात समझ रहे हैं ना। हाँ हाँ, इसके बारे में मैं शुरू में ही बताया था पूरा डिटेल्स। अब मेथेन का सूत्र तो आप लोग जानबे करते हैं कि सी होता है, इसके चार, चार तरफ से चारों बैठा दीजिए, या इसका संयोजकता पूछेगा मीथेन का तो चार, या इसको सी एच फोर भी हम लोग कहते हैं सूत्र में, समझ रहे हैं, या इसको हम लोग कहते हैं मार्स गैस भी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्या कह रहा है आगे क्वेश्चन, इस तरफ देखते हैं हम लोग, डायरेक्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्या कह रहा है कि एथीन, तो एथीन के बारे में मैं बताया था आप लोग को, डबल बॉन्ड इस तरह से आप लोगों को खींच देना है, आप लोगों को मैं शुरू में ही बताया था। चलिए आगे बताते हैं, अगर प्रोपीन आ जाए तो क्या करना है, तो तीन कार्बन दे देना है कहीं से डबल बॉन्ड, समझ रहे हैं ना, ये हो गया, ये हो गया आप लोगों को, और ये हो गया, ये हो गया आप लोगों को प्रोपीन, समझ रहे हैं ना। हाँ, ब्यूटीन कहेगा तो एक और कार्बन इस तरफ बढ़ा देंगे तो यहाँ पर हाइड्रोजन नहीं देना होगा, इस तरफ दे देगा तीन लास्ट वाला पर। अब आगे देखिए आप लोगों को क्या कह रहा है क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए भैया, आप लोगों के लिए मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ, एक तो शेयर जरूर बनता है। चलिए आगे देखिए, मीथेन हो गया, अब कह रहा है बेंजीन, तो देखिए मैं बेंजीन का अनुसूत्र सबसे पहले लिखता हूँ, सी सिक्स होता है और एच सिक्स होता है, ये कैसे होता है वो भी मैं बताऊंगा, ठीक है। और ये जो है ना अनुचुंबकीय होता है, बेंजीन जो है अनुचुंबकीय होता है। तो ध्यान दीजिए मैं जो बताने जा रहा हूँ, ये आप लोगों को हो गया बेंजीन का नक्शा, या करके आप लोगों को इस तरह से भी दे देता है, ये भी आप लोगों को बेंजीन का नक्शा है, सूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स, समझ रहे हैं, ये होता है आप लोगों को। तो आप लोगों को यदि पूरा संरचना तोड़ना है तो ध्यान दीजिए, मैं जो बात बताने जा रहा हूँ, ये सी हो गया एक दो तीन चार पाँच छः, इसको मिला दीजिए, मिला दीजिए, मिल गया। और डबल सिंगल डबल सिंगल सभी पर एक एक हाइड्रोजन बैठा दीजिए, सभी पर एक एक हाइड्रोजन बैठा दीजिए, समझ रहे हैं। यही आप लोगों को यह स्ट्रक्चर होता है, सी एक दो तीन चार पाँच छः, हाइड्रोजन जितना कार्बन उतना हाइड्रोजन होता है, समझ रहे हैं, इसीलिए सी सिक्स एच सिक्स। यदि दोस्तों आप लोगों को फिनॉल का नक्शा पूछ दिया जाए तो आप लोग डायरेक्ट लिखिएगा इस तरह से, इसमें ओ एच लगा दीजिएगा। यदि बेंजोइक अम्ल का सूत्र पूछ दिया जाए तो इसमें आप लोग सी डबल ओ एच लगा दीजिएगा, क्योंकि मैं बताया था ना कि कार्बोक्सिलिक का सूत्र सी डबल ओ एच होता है, एक बॉन्ड खाली, तो वही एक बॉन्ड खाली ये आप लोगों को एडिंग कर रहा है। फिनॉल में ओ एच होता था इस तरह से ग्रुप अल्कोहल का, तो इसी में ना यही जो है यहाँ पर से खींच करके इसको हम लोग इस तरह से सजा दिए हैं। बात समझ रहे हैं? आप कहेगा आप लोग को हेलो बेंजीन या क्लोरो बेंजीन, तो क्लोरो बेंजीन कहेगा तो यहाँ पर सी एल, ब्रोमो बेंजीन कहेगा, सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, अगर ब्रोमो बेंजीन कहेगा तो बी आर, आयोडो बेंजीन कहेगा तो यहाँ पर आई। बात समझ रहे हैं मेरा? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोगों को यहाँ पर ध्यान से सुनिए, मैं जो बात बताने जा रहा हूँ सो अगर आप लोगों को यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है प्रोपीन, तो प्रोपीन का मैं नक्शा थोड़ा देर पहले बताया था, ठीक है। अब ब्रोमोप्रोपेन, इसका भी मैं बात थोड़ा देर पहले बताया था कि प्रोप कहे तो तीन कार्बन सिंगल सिंगल, यहाँ पर बी आर लगा देना है, उसके बाद बैठा दीजिए हाइड्रोजन पूरा पर, समझ रहे हैं ना। हाँ, अगर ब्रोमो आयोडो प्रो अति प्रोपेन कहता तो आई लगाते। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोगों को देखिए यहाँ पर प्रोपेनाइल, प्रोपेनाइल कह दिया है, थोड़ा सा हमको सस्पिशन है हिंदी में, हिंदी में मैं फंस जाता हूँ थोड़ा सा, माफ़ी चाहता हूँ। प्रोपेनाइल मतलब प्रोपेनाइल नहीं होता दोस्तों, यहाँ पर प्रोपे प्रोपेनल होता, बात समझ रहे हैं, नैल नहीं होता, प्रोपेनल होता, समझ रहे हैं ना। हाँ, इसको हिंदी में टाइपिंग गलत किया है, मुझ पर विश्वास है तो ठीक है, नहीं विश्वास है तो भाई आप समझिए। तो चलिए प्रोपेनल कह रहा है तो इसके बारे में थोड़ा देर पहले बताया था कि अल कहे तो इस तरह से, इस तरह से। अब प्रोप कह रहा है तो एक कार्बन ये हो गया, ये दो हो गया और ये तीन हो गया, बैठा दीजिए अब हाइड्रोजन, हो गया प्रोपेनल। इथेनल कहता तो यहीं पर खत्म कर देते, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर, यहाँ पर, अब हो गया यहाँ पर। ब्यूटेनल कहता तो एक कार्बन और आगे बढ़ जाते, बात समझ रहे हैं। वही सूत्र है, मैं जो बताया हूँ वही है। अब आप लोग ध्यान से देखिए कि हेक्सेन कह रहा है तो हेक्सेन कह रहा है तो कार्बन छः लिखिए, एक दो तीन चार पाँच छः, और सभी में सिंगल, सभी में सिंगल, सभी में सिंगल, एक तरफ से भी खाली नहीं छोड़ना है हेक्सेन।
तो ये हो गया आप लोगों को सभी पर हाइड्रोजन बैठाना है भैया, सभी पर हाइड्रोजन बैठाना है, एक भी नहीं छोड़ना है हाइड्रोजन, समझ रहे हैं ना, एक भी नहीं छोड़ना है, सभी पर बैठाना है। हाँ, ये हो गया आप लोगों को हेक्सेन। अगर पेंटेन पूछ दिया जाए तो पेंटेन तो जैसे मीथेन में होता था ना, चारों तरफ से घिरा हुआ, समझ रहे हैं ना, हाँ, वैसी इथेन का भी होगा कार्बन दो, समझ रहे हैं ना, मैं बता रहा हूँ सो ध्यान दीजिए। इस तरह से एथ में दो कार्बन होता है ना, सभी बगल से, सभी बगल से एकदम मार दीजिए। अब उसके बाद आप लोगों को पूछ देगा प्रोपेन, तो तीन कार्बन दीजिए और सभी बगल से एकदम सजा दीजिए, सभी तरफ से, सभी पर, सभी पर एक भी नहीं छोड़ेगा। अगर ब्यूटेन पूछेगा तो चार कार्बन, समझ रहे हैं ना, पेंटेन पूछेगा तो पांच कार्बन, इसी तरह से सजाना है आप लोग को, ऐसे ऐसे करके, समझ रहे हैं ना। मैं जो तरीका बताता हूँ डायरेक्ट मैं सिखाता हूँ, मैं पढ़ाता नहीं हूँ, सिखाता हूँ। अब ध्यान दीजिए आगे मेरे प्यारे दोस्तों, अब क्या कह रहा है, टू मिथाइल ब्यूटेन। तो ध्यान दीजिए, ये क्वेश्चन बड़ी ही जबरदस्त क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। ब्यूट कहाँ है, तो ब्यूट कहाँ है, तो चार कार्बन सबसे पहले हम लोग खींचेंगे, चार कार्बन, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन। आ कितना पर कहा है, तो दो पर कहा है, तो इधर से हम लोग ले लेते हैं, एक हो गया, ये दो हो गया, तो इधर से हम लोग यहाँ पर सजा देते हैं कार्बन। तो मेथ है, तो मेथ के मतलब एक कार्बन निकलता है, तो इस पर भी हाइड्रोजन चढ़ाना है, माफ़ी चाहता हूँ ऊपर चला गया, इस पर भी हाइड्रोजन चढ़ाना है, इस पर भी चढ़ाना है, सिंगल सिंगल सिंगल, इस पर भी चढ़ाना है, इधर एक और देना होगा, इधर भी हाइड्रोजन, इधर भी हाइड्रोजन, इधर भी हाइड्रोजन। अगर मान लीजिए कि इस तरह से आप लोग को ये संरचना तो मैं बता दिया हूँ, अगर आप लोगों को दे देता two two propane, two propane, तब कैसे कीजिएगा, तब पहले प्रोप के लिए कितने कार्बन, तो तीन कार्बन, तो एक दो तीन, टू मिथाइल तो दो पर एक इसको, दो इसको मान लिए, अब प्रोपेन मतलब तीन गो हो गया कार्बन। अब इसको आप लोग सजाइए ना, आप लोग अपना मन से, अरे भैया आप लोग सजाइए इसको, इस तरह से आप बैठा दीजिए हाइड्रोजन सभी पर। अब अगर आप लोगों को पूछ देगा कि मान लीजिए, अगर आप लोगों को पूछ देगा कि two three methyl, three methyl pentane, तब कैसे बनाइएगा, तो पेंटेन कहेगा, थ्री मिथाइल कहेगा, कितना पर, तीन पर, अब पेंटेन तो एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पाँच कार्बन, तो तीन कार्बन यही ना है, तो तीने पर ना मिथाइल हम कहें सजाने के लिए, सिंगल सिंगल सिंगल, इस तरह से हाइड्रोजन सभी बगल से आप लोग बैठा दीजिए, नो प्रॉब्लम। समझ रहे हैं बात, समझ रहे हैं ना मेरा? अरे भैया मैं आप लोगों को पूरा एकदम समझाना चाहता हूँ, आप लोग परीक्षा में लिख करके आइए, मेरा आपका सफलता ही मेरी खुशियों का बौछार है प्यारे दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब तो आगे नहीं है दिया हुआ। तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर ये जो है मैं बताया था आप लोगों को नक्शा काट करके, समझ रहे हैं? मैं पूरा नक्शा बताया था, बताया था ना इस टाइप का, मैं पूरा नक्शा बताया था। और ये जो कुछ भी दिया हुआ है मैं बताया हूँ उसके अंदर ही है। बात समझ रहे हैं? अगर आप लोगों को ध्यान दीजिए, अगर आप लोगों को कह देगा ब्यूटीन, क्या कह रहा है? ब्यूटीन, ठीक है, ब्यूटीन, समझ रहे हैं ना? तो ब्यूटीन कहता है कार्बन कितना, एक दो तीन चार, इसके बीच में डबल बॉन्ड और इधर लास्ट वाला में डबल और ये सिंगल सिंगल। इसको देखिए एक दो आई तीन पूरा है तो एक चार पुराना है, पाँच सॉरी चार पुराना है, इसको भी चार पूरा दिए, इसको भी इसी तरह से चार, उसका हाइड्रोजन बैठा दीजिए। उसके बाद देखिए अगर प्रोपीन कहता तो एक दो तीन, यहाँ पर डबल बॉन्ड, इस तरह से आप लोग खींच दीजिए, समझ रहे हैं ना? हाँ, इसको चार बॉन्ड पूर गया, एक दो और तीन चार, अब इसको पूरा है तीन, क्योंकि इधर दो इधर एक तीन आई चार, इसको तो भाई पूरा पुराना ही पड़ेगा। तो इसी तरह से आप लोग हाइड्रोजन इस सब पर जितना है इस सब पर पूरा दीजिए, हाइड्रोजन हो गया। अब ध्यान से सुनिए मेरा बात, मेरा बात ध्यान से सुनिएगा। अगर जो आप लोगों को परीक्षा में आ गया कि बेंजीन का अनुसूत्र, तो मैं बताया ही हूँ सी सिक्स एच सिक्स। अगर आप लोग कहेगा हेक्सेन का अनुसूत्र तो हेक्सेन, तो अब सुनिए मेरा बात, <clears throat> एल्केन का सामान्य सूत्र होता है C N H two N plus two, समझ रहा है? अगर एल्केन है तो हेक्सेन बनेगा इसी से ना, तो हेक्सेन में कार्बन कितना होता है, छः, छः होता है, तो याद रखिए छः दूना बारह दो चौदह, ये हो गया आप लोगों को हेक्सेन का अनुसूत्र। अगर आप लोगों को देखिए एल्केन का सूत्र यही ना C N H two N plus two, तो आप लोग ध्यान से सुनिए जो मैं बात बताने जा रहा हूँ उसको, तो ये होता है, होता है ना। तो अगर पेंटेन का पूछेगा तो सी फाइव मैं बताया हूँ ना, सी फाइव, तो पाँच दूना दस और दो बारह, ये अनुसूत्र हो गया, बात समझ रहे हैं? अगर आप लोगों को कहे एल्काइल का सूत्र तो C N H two N plus one, ठीक है, आप डायरेक्ट आप लोग याद रखिए। अगर आप लोगों को कह दे कि एल्कीन का सूत्र तो C N H two N, बात समझ रहे हैं? और एल्काइन का सूत्र, एल्काइन का सूत्र तो C N H two N minus two. तो दोस्तों ये असंतृप्त है हाइड्रोकार्बन, और वो दोनों था संतृप्त, एल्केन और एल्काइल संतृप्त, और ये एल्कीन है, समझ रहे हैं ना, एल्कीन है और ये एल्काइन है, एल्कीन और एल्काइन असंतृप्त, समझ रहे हैं, समझ रहे हैं मेरा बात? तो दोस्तों आप लोगों को यह सेशन कैसा लगा, अच्छा लगा कि नहीं लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। मैं आप लोगों के लिए इतना मेहनत करता हूं तो आप लोग तो मेरे लिए कुछ तो जरूर कीजिएगा, मुझे विश्वास है। तो चलिए दोस्तों इतना ही पर, आप लोग का सफलता ही मेरा खुशियों का बौछार है। तो चलिए दोस्तों इतना ही पर, जय हिंद, जय भारत।